हलो बचो यह अपना माइनर टेस्ट है इसको पन सॉल करते हैं और यह एक बैलेंस पेपर है कुछ इजी क्यूशन भी है कुछ टिपिकल है थो टिकल भी है अच्छा पेपर है ठीक है तो वर्क एनर्जी ठोरम से स्टार्ट करते हैं तो वर्क पहला क्यूशन जो फर्स्ट है यहां पर लिख रखा है तो केजी जो है मस है डिस्प्लेसमेंट इसका ही है तो पर्थम दो सेकंड में किया गया कारी है थीडिक है टो कारी उर्जापर में काम में लेते हैं अद अखोर्डिंग टुदिश इंक्रीजिंग इनेटिक एनेरजी मतलब यह M को मन ले लिया V final square minus V initial square अब बात आती है V की velocity तो velocity अपन यहां से calculate करेंगे यह होगा dxy dt और बिलकुल इजी है सब कर सकते हो इसको जब T की respect में करेंगे तो 3T square आएगा 3 से 3 cancel तो यह velocity जो आई वो 3T square के एक को लागे अब velocity पर्थम 2 second में पूछ रहा है तो T equal to 0 पर velocity initial और 2 पर final तो initial velocity अपने आजाएगी 0 T equal to 0 रखोगे और final velocity जो आएगी वो आएगी 2 का square means 4 meter per second यह value अपन यहां पर put करते हैं तो 1 by 2, 2, 4 square minus 0, 2 से 2 cancel, 16 joule ठीक है तो यह अपना यहां पर जो answer होगा वो 16 joule के equal आजाएगा ओके तो बिल्कुल इसी question है simple है next देखे आप तो इसका answer होगया second option इसका second second question अपना कि किसी body को अपने 4 meter per second से उपर की और फैका तो किस हुचाएपर गती जूर्जा गटकर प्रारंबी की आधी रह जाएगी तो अपने मानलों इसको किसी velocity V से throw किया तो यहां से अपने इसको थो किया with velocity V इसको reference level लिया तो यहां पर potential energy 0 होगी तो यहां पर total energy की value हो गई half mv square क्योंकि potential velocity जूर्जा यहां पर 0 है अब यहां पर मानलों किसी उचाई यहां पर पहुंच की body और यहां पर उचाई H है जहां पर इसकी गती जूर्जा जो है वो प्रारंबी की आधी रह जाती है तो यहां पर इसकी total energy लेंगे तो potential energy तो हो गई mgh plus kinetic energy जो आएगी वो जो initial थी उसका half कर देते हैं तो पहले थी mv square तो उसका half कर दिया तो जब अपन इसको solve करेंगे तो m तो cancel हो जाएगा इधर आगया जी एच ठीक है और यह 1 by 4 v square यह v square by 2 solve करेंगे तो आएगा v square by 4 तो यहां से h की value अगर solve करते हैं तो v square upon 4 g के equal velocity आपको दे रखिए 4, 4 का square 4 और g की value 10 ही ले ले लेते हैं तो यह आजाएगा अपने पास 16 by 4 तो यह आजाएगा solve करने पर 0.4 meter तो 0.4 meter पर जो है वो velocity initial की क्या होगी kinetic energy initial की half होगी यह जो maximum थी surface पर अब देखें third question a car driver state along state level fractionless road by an engine delivered constant power मतलब जो car चल रही है उसका engine उसको एक constant power देता है तो यह पूछा गया है कि उसका अब एक जो है velocity time के कितनी power के proportional होगी तो यहाँ पर देखें आप simple था power की formula यूज करें पी equal to open जानते f into v होता है यह ma into v mv a की जगह आपर यूज कर लेते हैं dv by dt acceleration हागर अगर अपने को यह यह function of time पूछ रहा है तब तो एक ही जगह यूज करेंगे dv by dt और अगर अपने को पूछ रहा है यह function of position तो यहाँ पर एक ही जगह v dv by dx अपन यूज कर लेंगे ओके तो यहाँ पर देखें आप इसको solve करें तो v dv की value calculate कर लेते हैं तो यह आ जाएगा p by m into dt अब अगर अपने को velocity calculate करनी है तो velocity जो होगी उसके लिए अपने को इसको integrate करना होगा ओके त calculate dt ओके तो यहाँ पर sorry यह v की equally होगा integration के बाद आएगा पहले लिख दिया मने तो यहाँ पर इसका जब integrate करेंगे तो यह अपन जानते हैं कितना हो जाएगा v square by 2 and p by m और into dt का हो गया t ठीक है यह v dt है इसको integrate करेंगे तो v square by 2 आ जाएगा ओके तो v square की value 2p upon m तो अगर आपको velocity की value पूछ रहा है तो यह v square की value आईए ठीक है इसको root कर दीजे v की value आजाएगी लेकिन अपने को पूछ रहा है v जो है वो time की कितनी power के proportional है तो it is proportional to root t k ठीक है तो हाँ power के proportional होगा तो इसका option होगा अपना third ओके नेक्स देखी question no.4 यह एक pendulum है इसकी length आपको L given है ओके तो length जब इसकी L given है A से इसको release किया ठीक है तो B पर kinetic energy में worthy gain in kinetic energy तो simple सा है अपन energy conservation लगाएं तो अपन जानते है loss in potential energy equal to gain in kinetic energy kinetic energy में gain और kinetic energy में gain पूछा है तो जितना potential energy में loss हुआ अब इसको अपन reference level लेते है इस point को reference level RL length इसकी L है तो यह ball जो है वो directly इतनी down आ गई that it is H यह angle 30 है तो यह आ जाएगा 60 यह triangle use करें यह length अपने पास L के equal है एंगिल के सामने के आप perpendicular, base, hypo, solve करोगे तो इसको आ जाएगा L sin 60 तो यह हो गया root 3L by 2 root 3 by 2 sin 60 की value तो loss in potential energy तो यहां से जब इतना नीचे आया तो इतना H down आ गया तो यह आ जाएगा M G और H की value कितनी हो गई root 3L by 2 and this is lost gain in kinetic energy पूछा इसको K लिख देता हूँ इतना gain किया तो यही value पूछिए आपको K की तो K की value आ गई root 3M G L by 2 तो यह अपना answer होगा इसका root 3M G L by 2 तो थर्ड इसका option correct होगा ओके बिल्कुल simple questions है आप देखिए next चलती ट्रेन में एक संदुक को बलाइप से बलाइप लगाया एस विस्थापन दिया यह ट्रेन के अंदर है ट्रेन खुद जो है उसका विस्थापन कितना हो रहा है एस नोट तो total displacement देखो work done जो है वो अपने को आर्थ के respect में पूछ रहा है मानलो यह train ठीक है चल रही है बॉक्स को यहां से यहां तक ट्रेन के अंदर डिस्प्लेश किया यह एस के इकॉल है जब इसको डिस्प्लेश किया जा रहा था तब मानलो इस्टार्ट किया उस टाइम ट्रेन यहां थी इसको डिस्प्लेश कर रहा है ट्रेन चल रही है तो जब इसको यहां से यहां तक ड जानते हैं force into displacement तो f into आ गया कितना s plus s not तो यह answer होगा बिल्कुल simple question है हाँ अगर इसको train के respect में पूछता है तो train के respect में displacement cable कितना आ रहा है s के equal तो इसका answer होता है f into s लेकिन earth के respect में पूछ रहा है तो इस box का earth के respect में total displacement s plus s not होता है ओके कि क्यों सब्सक्राइब करें कि क्यों सब्सक्राइब करना है तो सबसे पहली बात तो यह कि potential energy इस्तितीज उर्जा और बल में अपन relation देखे कुछ होता है क्या तो यहां पर अपन जानते हैं यह होता है f equal to minus du upon x ले रहे हो तो dx ठीक है यह होता है अब यहां पर u or x में graph बनाएं तो u du by dx जो होगा वो होगा slope slope of u x कर u x u or x में जो graph बना रखा उसका slope होगा इसका मतलब जो फोर्स है वो इसके इक कुलवा negative of slope of u x वक अब अपन जानते हैं कि अगर कोई line का inclination right hand की side में होता है तो उसका slope positive होगा slope positive होगा तो यहां पर force की value क्या जाएगी negative ठीक है inclination line जुकी हुए कि ज़र left side में slope negative होता है force positive आ जाएगा और अगर horizontal है तो उसका slope zero होता है ठीक है तो यहां पर देखो आप यहां से यहां तक यहां से यहां तक inclination right hand की तरफ है तो slope की वेल्यू जो आ रही है वो positive हा रही है और जो भी आ रही है वो constant क्योंकी state line का slope हमेशा constant होता है हर point पर तो यहां से लेकर यहां तक मतलब इस line के लिए slope की value जो आएगी वो slope की value कैसी आ रही है positive हा रही है एंड कॉंस्टेंट आ रही है जो भी है तो यहां पर फोर्स जो आया वो नेगेटिव एंड कॉंस्टेंट तो जीरो से लेकर ए तक तो यहां पर जेखो जीरो से लेकर ए तक नेगेटिव जो है इसमें भी दिख रहा है फोर्स इसमें भी दिख रहा है तो इन दोनों में इसे है कौन सा possible होगा ठीक है तो आगे अपने को score देखना पड़ेगा एसे आगे एसे आगे जो graph आ रहा है वो आ रहा है horizontal line horizontal line का slope कितना होता है zero तो slope जब zero हो गया तो force की value भी कितनी हो जाएगी zero तो उससे आगे एसे आगे जो force हो zero force zero है इसका मतलब यहाँ पर line आनी चाहिए नहीं शोकर है तो भी कोई दिक्कत नहीं तो इसका मतलब constant आगया then zero a के बाद में तो यहाँ पर जो option होगा वो होगा अपना third ओके नेक्स देखिए अब यह भी अभी जो अपन ने किया है उसी पर based है कि you की value आपको given है वो यू की form में लिखा दा du by dx वहाँ पर केवल वो एक x का function था ठीक है अगर 3D यूज करें तो यहाँ पर इसको लिखते है डेल यू अपन डेल x i cap डेल यू अपन डेल y j cap डेल यू अपन डेल z k cap यहाँ पर डेल यू अपन डेल x डेल यू अपन डेल y डेल यू अपन डेल z इनको बोलते हैं partial derivatives partial derivatives का मतलब होता है कि जब x के respect में आप कर रहे हो तो y और z constant होंगे y के respect में x और z constant होंगे और z के respect में x और y constant होंगे तो सबसे पहले एक बता जेता हूं बाकी इसी तरह हो जाएंगे du by dx तो d by dx और इसकी value आपको given है k तो ही और यह आ रहा है x square प्लस y square प्लस z square तो यहाँ पर अपने को differentiation x के respect में करना है तो बाकी y और z constant होंगे तो इसका differentiation 0 हो गया इसका differentiation 0 हो गया x का respect में कितना आएगा 2x तो यहाँ पर यहाँ आगया 2kx ओके ठीक इसी तरह से जब du upon dy निकाल calculate करेंगे अपन तो उसकी value कितनी आ जाएगी 2ky du by dz कितना हो जाएगा 2kz और जब इसमें value अपन पूट करेंगे तो यहाँ पर 2k सब में से common आ रहा है ठीक है with negative और यह आ जाएगा कितना x i cap plus y j cap plus z k cap यह अपना answer होगा ठीक है with negative आना चाहिए तो definitely इसका answer जो है वो first होगा ठीक है next question देखिए अब आप 8th number यह करा एक कंड P A तिर्जा के वर्थाकार पर पर एक समान वेक बीशे गतिसील है वर्थ का के अंदर C तथा AB व्यास है इसका diameter ठीक है तो A तथा C के सापक C उसका center है ठीक है AB उसका diameter है तो बिल्कुल simple है देखिए यह अपन circular path यह इसका diameter यह इसका के अंदर AB इसका diameter हो गया radius इसकी A दे रखी है यह distance भी A होगी अब particle यह चल रहा है मालो particle यहां से चलता हुआ यहां पहुंच गया तो particle का C के सापक्स अगर अपन वेग निकालेंगे तो उसके लिए angle अपने पास आया theta 1 ठीक है तो पहले A के बारे बोल रहा है A और C बोल रहा है तो A वाले को theta 1 मान लेते हैं इसको theta 2 मान लेते हैं तो A के सापक्स यह आगया angle theta 1 और इसको मान लेत ठीक है तो यहां पर जितने यह यहां से यहां तक time t लगा तो उतने time में P A के respect में theta 1 कवर किया और इसके respect में theta 2 अगर अपन टिग्नोमेट्री की बात करें यह बहुत ही small लें तो अपन देखो यह distance A है तो यह total distance कितनी होग यह triangle है यह distance A यह distance 2 A total ठीक है तो यहां पर अगर आपन यह triangle एक और यहां पर लें आपन यह angle मैंने माना theta 1 यह theta 2 तो 10 देख लो 10 calculate कर लो 10 equal to perpendicular upon base जब इसके लिए लोगे आप theta 1 तो perpendicular upon देखो यह h मान लेता हूं तो theta 1 की value आएगी perpendicular h upon 2 A ठीक है जब उसके लिए लोगे आप 10 theta 2 ठीक है 10 theta 2 तो 10 perpendicular h upon A h upon A की जगे आप लिख सकते हो 2 10 theta ठीक है theta 1 तो यहां पर कहने का मतलब है 10 theta 2 equal to आएगा 2 10 theta 1 ठीक है अगर small ले तो theta 2 approximate कि इसके equal हो गया 2 theta 1 के तो कहने का मतलब है यह angle जो है वो double होगा इससे theta 1 से तो अगर A के respect में आपन angular velocity omega A माने तो यह अपने पास आजाएगा omega equal to theta upon T तो theta यहां पर theta 1 by T C के respect में लोगे तो it is theta 2 by T sorry और theta 2 अपन जानते हैं किसके equal है 2 theta 1 by T theta 1 by T कि जोगे omega लिख दो तो यह आजाएगा 2 omega A ठीक है तो theta इस theta 2 की जगे अपने वहां से यह put कर दिया तो यहां पर देखो अपने को ratio पूछ रहा है A and C का पहले A का then C का तो यहां से omega A upon omega C लेंगे तो यह 1 by 2 के आजाएगा तो इनका ratio जो होगा वो शेम पार्टिकल का दो अलग-लग point के respect में velocity अलग-लग हुई तो यहां पर यह omega A upon C जो आ रहा है वो 1 by 2 तो इस answer जो है वो second होगा ओके तो next question देखिया एक कंड वी बरावर 80 चाल से वर्तिय पत पर गती कर रहा है प्रइदीगा एक बटे 8 चकर जब लगा लेगा तो एक बटे 8 चकर में अपन जानते हैं कि उसका एंगिल कितना कवर होगा सबसे पहले यह देखते हैं तो यहां पर यह एक बटे करके तोड़ोंगे इस पर सेखिए और अभी केंद्री है तो इस पर सेखिए टेजेंटियल जिसको बोलते है एक यहां जाएगा डी वी बाइडी टी तो डी बाइडी टी एटी तो जब इसको सॉल्ल करेंगे तो यह आ जाएगा ए ठीक है उसके बाद अपने को चाहिए सेंटिबिटेल ए आर से लिख दो रेडियल बॉल दो इसको एकी बात है इसी लिख दो यह हो गया वी स्क्वाइर बाइड वी की वेल्यू पुट करेंगे तो ए स्क्वाइर अब यह बात है कि इसको यहां से यहां तक का टाइम कितना लगा तो टाइम के लिए अपन क्या करते हैं टाइम अपन जानते हैं कि जो एंगिल है ठीटा इकॉल टू ओमेगा नौट टी प्लस हाफ अलफा टी स्क्वाइर ठीक है टाइम यहां से कैलकुलेट कर लेंगे तो ओमेगा नौट जो है इटिजीचल वेलोस्टी प्रारंबिक वह एक है जो कि 0 होगा इसमे आगर टीकल टू जीरो करेंगे जो वी जीरो तो ओमेगा भी कितना हो जाएगा जीरो यह कवर कर रहा है पाई बाई पाई फॉर पाई वाई टू अलफा आपन जानते हैं क्या होता यहाँ पर यहाँ पर यह जो है वह होगा अपॉन अर्क है कि कैपिट ले को मैने एक्स लेसे रिपर्जेंट किया अब अप जानते हैं यह होता है क्या वी टी ठीक है अपन आर ठीक है यह ऐसा करें इसको कि अपन यह भी चलो करने की जोटनी है अपन इसमें ऐसा करते हैं कि जो यह वैल्यू है पने इसको रिमूग करते हैं तो यहाँ पर देखे यह जो अपना एक बड़ा देता हूं इसको यहां लिख देता हूं तो यहाँ पर देखे थीटा इक्वल टू वन बाई टू एलफा हो जाएगा ओमेगा बाई टी ठीक है इंटू T स्क्वाइर ज़्य जी रहेगा समझने में तो यह आएगा पाई बाई फॉर वन बाई टू ओमेगा की वैलिव कितनी लिख दें अपन ओमेगा इकोल टू होता है V बाई आर ठीक है तो V बाई आर वन टी टू टी कैंसिल वन बाई टू ठीक है V की वैलिव अपने जो है वो दे रखे ए टी तो ए टी अपॉन आर इंटू टी और यह आगया पाई बाई फॉर तो यह यहाँ पर बच गया टू तो अपन टी स्क्वाइर की वैलिव अगर कैल्गूलेट करेंगे तो टी स्क्वाइर की वैलिव अपने के पास जो है वो टी इंटू टी स्क्वाइर हो गया तो से टू यह कैंसिल हो गया आर ऊपर चला जाएगा तो यह आजाएगा पाई आर अपन एके इक्वाल ठीक है यह टी स्क्वाइर की वैलिव यहाँ पूट करेंगे तो ए स्क्वाइर अपन आर इंटू टी स्क्वाइर तो यह बच गया A upon 2 के पाई भी बच गया यह अपने पास जो है वो A r आ गया ठीक है तो यहाँ पर अगर A की value अपन देखते हैं तो A की value अपन जो total acceleration, capital A से लिख देते हैं कोई confusion नहीं हो तो यह होता है, दोनों perpendicular होते हैं तो 80 square plus A r square जब यह इन दोनों की value put करेंगे A square, A square common आ गया ठीक है, तो 12 आ करिए A और बाकी अपने पास बच गया क्या यहाँ से तो 1 plus pi square by 4 4 को calcium लेके solve करोगे, 12 आएगा तो A by 2 और root 4 plus pi square यह अपना answer होगा ठीक है, तो यहाँ पर बस थोड़ा सा यह omega जो है, जो अपने पास alpha आया यह जो 0 होई गया alpha जो आया कोण यह turn होता है और इसको अपन लिख देते हैं omega upon T से ठीक है, तो वह यह अपन ने किया है तो यहाँ इसको अलग से T square calculate करके इसमें put कर दिया, ठीक है next देखिए एक कंड को उर्दवादर ऐल लंबाए की हलकी डोरी हलकी छड के एक सिरे से जोड कर उर्दवादर वर्त में गोर्णन कराया जाता है छड का दूसरा सिरा किल की तए यदि वर्त वर्त यह पत को ठीक पूर्ण करता है तो कंड की नियूनतम चाल क्या होगी जब 36 हो, ठीक है, मतलब 36 अवस्ता से यो मान लो, पूरा वर्थ करवाना है, ठीक है, पूरा, cycle complete कर लेगा, लेकिन यह ऐल लंबाई है, 36 से यहां तक पहुंचाना है इसको, इसको अपन reference level, तो increasing reference level यह ले लिया, तो यहां पर, जो है, वो potential zero हो जाएगी, जो पहले किया था, चाहिए energy conservation लगा दो, increasing in potential energy equal to decreasing in kinetic energy, तो यहां पर पूछ रहा है कि इसको, ठीक पूरा करवाना है, इसका मतलब यहां पर ठीक चाल zero होनी चाहिए, zero हो जाएगी, तो यहां पर initial velocity मान लो, अपन ने V दी, तो यहां जो kinetic energy है, वो एक बटे दो MV square, potential energy zero होगी, क्योंकि reference level इसको माना है, जब यहां पर पहुंच गई, यह length L है, तो यहां पर potential energy जो आएगी, वो आजाएगी, MGL, और यहां पर kinetic energy कितनी हो जाएगी, zero, क्योंकि ठीक पहुंचाना है, तो ठीक यहां पर velocity zero, तो इसको solve कर लो, बि बिल्कुल easy question है, next question देखिए, if angular velocity of a disk depends on angle theta, theta पे इस तरह से depend करती है, then the angular acceleration, कौन यह turn पूछा है, कौन यह turn का formula, या तो अपन लिखेंगे, d omega by dt, लेकिन यह अपन तब अलंकी से भी आ जाएगा, step बढ़ेंगी, omega जो अगर t का function है, तो इससे, वरना आपन जानते हैं, इसको यह भी लिख सकते हैं, omega into d omega upon dt, sorry d theta, तो यहाँ पर omega का differential theta के respect में होगा, value put करते हैं, तो यहाँ पर यह आगए कितना, theta square plus 2 theta into d by d theta, omega theta square plus 2 theta, तो theta square plus 2 theta, ठीक है, इसका 2 theta plus 2, ठीक है, theta का मान जब 1 है, तब अपने को पूछा है, तो theta equal to 1 put कर देते हैं, विल्कुल सिंपल है, तो theta की जगा 1 put किया है, तो 1 का square, 2 into 1 into 2 into 1 plus 2, तो यहाँ गया, 3 into 4, यहाँ गया 12, radian per second square, तो इसका answer जाएगा, वो थर्ड अपना answer होगा, नेक्स क्यूशन देखें, बड़ा, एक साइकल चालक, मोड पर 40 km per hour से मुड़ता है, यदि वे दुगनी चाल से मुड़े, तो पलटने की परवर्ती, ठीक है, तो यहाँ पर साइकलिस्ट के लिए क्या होता है, आपको ध्यान होगा, अगर यह अपन horizontal रोड माने, यह कुमता है, तो किसी angle से rotate कर लेता है, ठीटा से, इस पर जो normal reaction लगती है, उसका एक component इधर आएगा, n cos theta, और एक component इधर आएगा, n sin theta, तो एक component तो उसके weight को balance करता है, mg को, और दूसरा इसको centripetal प्रवाइड करवाता है, तो यहाँ पर ध्यान होगा, आपको चलो बता देता हूँ, यह n sin theta equal to centripetal प्रवाइड करवाइगा, mv square by r, और n cos theta, जो है, यह balance करता है, इसके weight को, mg को, डिवाइड करें, तो अपन जानते हैं, 10 theta का value जो आएगा, वो mv square upon rg, कहने का मतलब है theta, पलटने की परवर्ती का म four times हो जाएगी, चार गुणा हो जाएगी, ठीक है, तो इसका मतलब उसकी पलटने की परवर्ती जो है, वो चार गुणा हो जाएगी, ओके, तो simple equation था, next देखिए, 3 kg का है, वो पार्टिकल, बल इस पर बरताएगा है, तो sumvig, ठीक है, तो sumvig के बारे में अपने को इसक पर बताना है, f और t में graph है, अब देखो, आपन सब जानते है, f बराबर होता है, dp upon dt, तो dp equal to हो गया, f dt, अगर आपको sumvig चाहिए, तो integration f dt, sorry, p चाहिए अपने को, तो f dt, अब यहाँ पर देखो, f dt का integration, f change हो रहा है, तो total momentum यह आएगा, और यह अपन जानते है, integration जो है, वो area को भी represent करता है, तो यह जो value है, यह integration वाली, वो represent करेगी, area of ft curve, तो f और t में जो graph बनाया है, उसका area calculate कर लो, वही क्या होगा, momentum होगा, तो यह तो आगया अपना triangle, triangle का अपन जानते है, यह लिख देता हूँ, one upon two, base into height, तो ten, यह अपना आगया total, यह हो गया length कितनी, four, height कितनी, तो यह जो area होगा, वो आजाएगा, four into ten, तो यह आगया, 40, तो total area जो आगया, वो किसके equal हो गया, 50 के equal, तो कहने का मतलब है, total area 50 अपना आ रहा है, तो यहाँ पर 50 newton into second, यह अपने पास momentum आ जाएगा, linear momentum, ओके, हम अटा, देखिए, question number 14, cable नहीं है था कि spring मास है, इसको compress किया, L तक, ठीक है, अब जब यह इससे क्या होगा, कि जस्ट इससे यहाँ पर आएगी, block इससे आके just collide करेगा, उस time block का velocity अधिक्तम होगा, ठीक है, और उसके बाद में इसको compress करेगा, velocity continuous decrease होगी, उसके बाद spring इसको वापस इस direction में भेजेगी, तो जब वापस यहाँ आएगा, तो इसकी velocity उतनी होगी, maximum, इसका मतलब क्या हुआ, कि इसकी जो maximum kinetic energy है, वो इसमें convert होगए potential में, तो simple सा आपने को दिख रहा है, एक बटे दो, mv square maximum velocity मान लेते हैं, इसको अधिक्तम compress कर दिया, कितना, l से तो k l square, हाप से आप cancel हो गया, यहाँ पर v की value calculate करेंगे, तो v की value अपने पास आजएगे, l, और root k by m, तो यह अधिक्तम velocity आ गई, अपने को पूछा है, maximum, अधिक्तम, समवेग, maximum linear momentum, तो linear momentum अपने जानते हैं, p equal to क्या होता है, mv, तो value put कर दो, यह आजाएगा k by m, और इसको solve करोगे, तो l root m k, ठीक है, next देखे बड़ा, question number 15, दो कन है, a और b, mass direct है, इनके, a परारम में इस्थिर, b, x, x, कि नोदीश, v, वेग, से गतीशिल है, ठीक है, तो अपन इसका diagram बनाते हैं, तो यहाँ पर, देखे आप, b, v, वेग, से गतीशिल, m2, mass है, b, यह, m1, ठीक है, a, इस्थिर है, तक्कर के बाद में, जो position है, उसको अपन देखते हैं, देखो, तक्कर के बाद में, अपने को बोल रहा है, कि b, अपनी प्रारम्पिक वेग के लंबवत है, जो है, वो v, y, 2, से चला जाता है, तो यह क्या क्या होगा, तो यहाँ पर टक्कर के बाद में, यह x-axis माल ले, b, इस direction में, मूँ कर गया, ठीक है, v by 2 से, a का नहीं पता, माल लो, इधर चला गया, u से, ठीक है, तो अब यह x-axis है, यह y, यहाँ से माल लो, यह theta angle से गया, तो यहाँ पर x-axis direction में linear momentum लगाते हैं, तो इसका तो हो गया, m2v, इसका 0 हो गया, ठीक है, x-axis direction में, इसका कुछ है नहीं, इसका हैगा, यह हो गया, a particle अपना, तो इसका mass m1, तो m1u, और यह हो गया, cos theta, y direction में लगा देते हैं, तो y direction में प्रारम में 0, बाद में देखते हैं, तो बाद में अगर अगर अपन इसको देखें, तो तक करके बाद में, तो b तो चला गया, m2 दर्यवान वाला तो चला गया, vy2c, और y direction में, इसके बारे में नहीं पता, तो इसका इदर जो component आएगा, तो वो sine हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, m1 u sine theta, इसको जब अपन सरल करेंगे, तो m2 v by 2 equal to minus m u sine theta जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर velocity अगर देखें, इसके calculate कर सकते हैं, तो 1 by 2, 2 by 1 कर दो, equation 2 divided by 1, तो देखो यहाँ पर, m1 m1 cancel, u u cancel, sine upon cos हो गया 10, और, m2 cancel, v से v cancel, और जब इसको solve करेंगे, तो यहाँ जाएगा, minus का 1 by 2, ठीक है, तो theta की जो value आएगी, यह आएगी, 10 inverse minus 1 by 2, यह इसका answer होगा, तो यहाँ पर इसका option जो है, वो third होगा, ओके बटा, next, देखी, एक गोलक को, उद्वर्श से इस प्रकार गुमा रहे हैं, कि उसका कोण ही आया, 90 मतलब 90 तक यहाँ तक जाता है, यहाँ से, ठीक है, यह दि उस्तम बिंदू पर रस्षी को काट दिया जाए, तो इसके पस्चात, 90 से कम तक, तो पस्च संभा होगा, अब देखो काई भी, यह जब आपन इसके अंदर, यहाँ से चलार, मानलो, यहाँ पर उस्तम बिंदू इसके आगे नहीं जा रहा, तो निश्चित रूप से यहाँ पर वैलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो, वैलोसिटी जीरो होगी, तो जो यह रस्षी को काट ओगी, जीदा नीचे तो यहाँ पर वैलोसिटी कितनी हो गई, जीरो, वैलोसिटी जीरो होते ही, यह सीधा क्या होगा, काट ते रस्षी, नीचे की तरफ आएगा, तो इसका उप्शन हो गया, थर्ड, ठीक है, नेक्स देखें बड़ा, आठ तिज्या के एक वर्त में, एम द्रियमान का एक कन ग स्क्वाइर बाई आर के, और यह अपने को दे रखा है, फोर अपॉर अपॉन आर स्क्वाइर इसको सरल कर लेते हैं, आर से आर कैंचिल, तो वी की वेल्यू आ गई, टू बाई रूट आर, और समवेग अपन जानते हैं, पी वराबर क्या होता है, एम वी के, तो एम टू अपॉन रूट आर के, ठीक है, तो यह अपने बात, आंसर होगा, इसका बिल्कुल सिंपल क्यूशन था, अब ज्यादा अपन टाइम एक नहीं करते हैं, ठीक है, जो सिंपल है, उनको थुदा जल्दी करेंगे, अपन, वी वेग से गती सिल एम दर्वान की एक गेन, ए ठीक है, यह जिट टक्कर के पस्चात हलकी गेन विराम में आ जाती है, तो टक्कर के बाद में हलकी गेन तो एम वाली है, यह तो आ गई विराम में, ठीक है, और इसका वेग अपन मान लेते हैं, यू होग यह मान लो, तो यहाँ पर लिनियर मुमेंटम पहले एम वी प्लस जीरो इसका यहाँ पर जीरो प्लस 3MU तो U की value calculate करेंगे तो यह अपने पास आएगी V by 3 अब यहाँ पर इसके अंदर अपने को coefficient of restitution परत्यावस्ता गुर्णा रंग पूछा है जो कि यह बरापन अपन जानते हैं velocity of separation दूर जाने का वेग बटे velocity of approach पास आने का वेग तो पास आने का वेग तो यह हुआ यह rest में है तो V हुआ दूर जाने का वेग यह हो गया क्योंकि यह rest में है तो पास आने का वेग तो है V दूर जाने का वेग जो है च्छोरी, दूर जाने का वेग जो है वो u है तो दूर जाने का वेग u, पास आने का वेग कितना v ठीक है तो velocity of separation दूर जाने का वेग upon velocity of approach u की value पुट करें तो v by 3 upon v और यह आजाएगा कितना 1 by 3 तो हीजी कुछ नहीं था कोई ज्यादा इसमें नहीं तो इसका उप्शन जो है इसमें वन भाई थी है नहीं तो इसका आंसर जो है वह फोर होगा ओके आगे देखी एम द्रियमान के एक छोटी बाल्टी को लंबाई एल की एक लंबी अवतिने डोरी से जोड़ा जाता है जब डोरी 36 अवस्ता में तब बाल्टी को विराम अवस्ता से छोड़ा जाता है ठीक है मास एम और छोड़ दिया इसको लंबा ही इसकी अपने को दे रखिये एल और जब यह निम्तम बिंदू पर यहां पर आई तो वही लोश इन पोटेंशल एनरजी इक्वल टो गेन इन काइनेटिक एनरजी तो यहां पर इसकी जब ठीक इससे पहुंचेगी तो यहां पर इस टू जी एल के ठीक है अब आगे देख़ो यह निम्तम इस्थिती पर बाल्टी में इम जल बर दिया जाता है म दर्यमान का इसमें जल बर दिया वाटर तो अब यहां पर जब ठीक नीचे आई उस टाइम इस बाल्टी का वेग इतना था लेकिन इसमें जल भर दिया तो अब यह जो बाल्टी है इसका टोटल मास हो गया M प्लस M अब मानलो भरने के बाद में इसका वेग यू हो गया तो अपन क्या करते हैं लीनियर मुमेंटम के कंजर्वेशन से पहले यू की वेल्यू कैल्कुलेट कर लेते हैं तो यू की वेल्यू देखो यहां पर क्या होगा ठीक पहले बाल्टीय के लिए आ रही थी तो वेग M V उसके बाद में M प्लस M और इंटो U तो U की वेल्यू अपने पास आ गई M अपॉन M प्लस M इंटो V ठीक है यह U की वेल्यू आ गई और उसके बाद में कहरा है कि यह H उचाही तक जाती है तो H का मान पूछा है अब यह दोनों जो हैं बाल्टी और पानी इसका दर्यू मान यह हो गया U से जा रहे हैं H उचाही तक जा रहें यहां तक तो यहां क्या करते हैं एनर्जी गंजर्वेशन लगा देते हैं तो देखो इसको आगे का आपन देखते हैं इसमें अब देखो इसके अंदर यहां पर यह वेल्यू से चली यू से तो काइनेटिक एनर्जी हो गई हाफ M फ्लस M इंटो U स्क्वार इक्वल टू M प्लस M जी एच तो M प्लस M तो हो गया कैंसिल ठीक है तो H की वेल्यू आएगी U स्क्वार अपन टूजी यू की वेल्यू अपन यह पुट कर देते हैं ठीक है तो यहां पर देखें क्या जाएगा M square V square upon 2G और M plus M का whole square यहां से V square की value put करें होई तो 2G है लाएगा 2G cancel हो गया तो यह last बच गया M L square upon 2G cancel होई गया और M plus M का whole square तो पहले बाल्टी जब अकेली यहां तक पहुंचेगी किस wake से पहुंची जो ही पहुंची पानी बरा उसके बाद कितने wake से चली पहुंची रेके समवेक का संदक्षन linear momentum conservation उसके बाद में वापस energy conservation अपने लगा दिया तो अपने पास इस सुंचाई तक बाल्टी जाएगी ओके नेक्स किसन देखो बिड़ा यहां पर एक कंड पर एक बल आवेक आई आरोपीत करता है जो इसकी चाल को यू से टू यू तक बदल देता है सारी किर्याशिल बल तथा प्रारंबिक वेक विप्रीद दिशा में प्रारंबिक वेक और बल ठीक है तो अपन जानते है आवेक जो होता है इंपल्स इक्वल टो चेंज इन लिनियर मोमेंटम रेके समवेक में परिवरतन वह अंतिम समवेक ठीक है टू एम यू माइनस प्रारंबिक समवेक माइनस एम यू क्योंकि ये विप्रीद दिशा में है बलके इसलिए माइनस एम यू तो यहां पर यह आ जाएगा 3 M U और य final energy final energy तो वे इतना 4u square initial के लिए वे ये यो square तो यह अपने पास आ गया 1 by 2 m की value हाँ से put कर देते हैं i upon 3u और यह आ गया कितना 3u square तो u से u cancel एक 3 से 3 cancel तो यह बच गया iu upon 2k ओके तो यह अपना answer इसका second होगा कि बचो नेक्स्ट क्विशन अपना चित्र में किसी कंड के द्वारा तैके गया पत उसकी स्थिति द्रसाए गई है चार शात्र है अलग लग वेग और त्वन को बता रहे हैं तेको सर्कुलर पाथ पर किसी भी टाइप के कड़ पाथ के उपर हमेंशा जो है जैसे अगर मालो यह कोई कड़ पाथ अपना ठीक है पार्टिकल जो है वो इज़र चल रहा है वेलोसिटी भी से तो इसका एक्सेलेरेशन या तो इधर होगा या इसके परपेंडिकुलर होगा या इधर होगा ठीक है एक ही ये तीन इस्थितियां पोसिबल है क्योंकि अगर इस पाथ पर इक्रीज हो रहा है तो यह पात वी में और एंग्ल hören होगा Smith अगर कॉंस्टेंट है तो वी में वर एंग्र कॉंस्टेंट है और स्पीड अगर डिग्रीज हो रहा है तो वी में और एंग्ल होगा मतलब ग्लेटन नाइंटी इस पीडा रग़ रहготовît ये थो लेस दैन ये पोशिलभल है ये ये कभी भी ऐगर ये पांच वन रहा है तो ये एंगल कभी भी पोसिबल नहीं होगा ओकेइड तो इसके आकोर्डिंग अपने पाथ जो है कौन सा पोसि uy पुछा है तो यह यूढ्य बहां पूशाल है फो बाइस कि और कीर देखिए एक डंबल को गर्शन रही 36 मेज पर इस प्रकार रखा जाता है कि गोले एक को किलकित किया गया है बी इसके साफे इस गोर्णन करता है यह दी भी एक गोर्णन में एक टोटल रिवलेशन के अधर पी टाइम लेता है तो पी अपन जानते हैं पी इकॉल तो 36 टेबल पर रखा ह क्योंकि टाइम इसने पी दे रखा है ठीक है अब यह पूछ रहा है कि तो जो टेंशन है वह आप जैसे यह टेंशन इधर काम करेगी ठीक है और इस पर सेंट्रिफ्यूगल फोर्स लगेगा जो के मवी स्क्वाइर बई आर के होगा तो टेंशन जो आई वह हो गई मवी स्क लेकिन इसका मास्ट जो है वह टो एम दे रखा है तो टो एम वी ठीक है एंवी स्क्वाइर अपोन आर अर का मलब रेडियस रेडियस आपड डी तो अपना काम बस अब इतना सा है और कुछ मी नहीं बिल्कुल सिम्पल है वी की वेल्यू पुट कर दो तो इसका स्क्वाइर करेंगे तो फोर पाई स्क्वाइर डी स्क्वाइर अपन पी स्क्वाइर और इसको सोल किया तो वन डी डी कैंसिल बाकी कुछ होगा नहीं तो एट पाई स्क्वाइर एम डी अपन पी स्क्वाइर ये इसका आंसर होगा तो आंसर इसका होगा सेकेंड ओके नेक्स्क्रिशन मिलने वाली पर्ति के रिया क्या होगी अब देखो जब यह इस पात पर यह इस तरह से नीचे से ही हो जाएगी तो यहाँ पर इसका वेट जो है वो नीचे की तरफ काम करेगा एम जी नॉर्मल रियेक्शन इदर काम करेगा ठीक है और इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा परिणामी होगा वो इसको आवश्यक अभिकेंद्रिय बल परदान करेगा तो इन दोनों का रिजल्टेंट जो कि सेंटर इदर है इसका तो सेंटिपिटल नॉर्मल रियेक्शन की तरफ आएगा तो एन माइनस दस मान लेते हैं 500 वी का मान अपने को 10 20 का स्क्वाइर हो गया 400 रेडियस दे रखे कितनी 10 तो यह 20,500 यह हो जाएंगे 25,000 ठीक है नूटन या 25 किलो नूटन यह इसका आंसर होगा ठीक है थर्ड इसका आंसर आ जाएगा на नेच्स क्यूशन देंखे यह यहां पर इसको बोलतेैं कौनिकल पैंडोलम ठीक है तो यहां पर देख एक मोनिकल पैंडोलम के अंदर इसकी की लेउन है तो बहँआ पने पास यह है और जब इसको ऊपर ले ले जाएके थोड़ा होरीजंटल में करवाएंगे अपन तो यहाँ पर यह जो radius आएगी तो यह यह यहां पर था थोड़ा ऊपर ले जाएके horizontal में अपन करवा रहे हैं तो यहां पर पहले सबसे पह़ला upon this तो R की value आजाएगी कितनी L sin theta अब अपने को साफ साफ यहाँ दिख रहा है कि इसको अपन लें यह इसमें tension आगई T ठीक है यह angle अपना theta है तो यह angle भी जो आएगा वो कितना हो जाएगा theta के equal इज़र आगया T cos theta यह balance करेगा Mg को इधर आगया T sin theta यह इसको अभी गेंदरेबल परदान करेगा ठीक है तो यहाँ पर यह Mv square by R के यह omega की फोरम में है तो M omega square R के तो यहाँ पर देखिए T sin theta M omega square R तो R की value अपन यहाँ से put कर देते जो की अपने पास है कितनी L sin theta और यह भी किसके equal आगया T sin theta sin theta sin theta cancel तो T की value आगयी M omega square L के ठीक है और बहुत अच्छा question है simple साई है ठीक है तो T की value यह आ जाएगे इपने पास next देखिए अब एक वैक्ति जो दोड रहा है ठीक है यह थोड़ी कल्कुलेटिव है दोड रहा है कोई वैक्ति इसकी गतीज उर्जा अपने से आदे दर्यमान के लड़के की गतीज उर्जा की आधी है ठीक है तो अब अपन मान लेते हैं कि जो वैक्ति है वो यूवेक से दोड रहा है तो उसकी गतीज उर्जा यह हो गई अब इसकी गतीज उर्जा आदे दर्यमान के लड़के से आधी है ठीक है तो आदे दर्यमान के लड़के की गतीज उर्जा की आधी है तो आदे दर्यमान आधी हो गई गतीज उर्जा लड़के से लड़के की आएगी एक मास भी कितना है M by two और लड़के का वेग मान लेते हैं वी इस ठीक है तो one by two one by two M cancel M by cancel हो गया यहां बच गया U square equal to V square by four number one ठीक है यदी वेक्ति अपनी चाल को एक मीटर पर सेकिंड बढ़ा लएता तो गती जूर्जा लड़के की गती जूर्जा के समान हो जाती है अब इसका वेग पहले U माना था और अब यह कह रहा है कि इसका वेग एक बढ़ा दिया तो U plus 1 का होल square अब गती जूर्जा इसके ब तो V square का मान अपने पास आएगा 4U square ठीक है तो यहां पर एक बटे दो M cancel हो गया तो यह बचा U plus 1 का square ठीक है एक बटे दो और V square का मान अपने पास कितना है 4U square तो यह बच गया 2U square तो U square प्लस 1 plus 2U equal to 2U square और जब इसको करेंगे U square minus 2U minus 1 equal to 0 यह एक जो ही गात quadratic equation बन गई quadratic equation को इसको solve कर लो ठीक है fraction तो होंगे नहीं तो जो अपना formula होता है X वाला वो put करके तो U की value आजाएगी minus B का मतलब 2 plus minus B का square मतलब 4 minus 4 A का मतलब 1 C का मतलब minus 1 upon 2A इसको solve कर लेते है minus वाला आएगा नहीं तो इसमें जब इसको solve करोगे तो minus वाला यह छोड़ देंगे यह हो गया ठीक है थोड़ा calculate था लेकिन अच्छा क्यूशन है ओके next question वेड़ा एक पत्थर को एल लंबाई की रश्ची से बांद कर उर्डवर्वर्थ में गुमाया जाता है किसी छणिये पर्त वर्थ पत्के निम्तम बिंदू पर है तथा इसकी चाल यू है इसके वेड़ में परिवर्थन पुछाय जब यह छेती जवस्ता में आ जाए ठीक है तो यहाँ पर देखो यह यहाँ पर था छेती जवस्ता में अपने वेग यू दिया लेकिन नीचे से यह जब यहाँ पोँच गया तो माझ लो इसका वेग वी हो गया और इ अग energy conservation लगा दो आप एक ही बात है चलो यहाँ पर total energy इसको reference level माल लेते हैं तो यहाँ पर total energy होगी half mu square यहाँ पर half mv square plus mgl तो v square का मान अगर अगर आपन calculate करेंगे ठीक है तो यह आजाएगा u square minus 2gl ठीक है v square का मान यहाँ पर calculate करेंगे अब velocity में change पूछ रहा है तो velocity में change अग अगर अपन देखें तो यह आएगा final velocity minus unit initial और इसका magnitude पुछा है तो definitely इनके बीच में 90 का angle है तो 90 का angle है तो यह equal to आएगा किसके v square plus u square v square की value अपने पास है और v square की value अपने पास है u square minus 2gl और plus यह u square है तो 2u square हो गया 2 इन दोनों से common आजाएगा तो 2 common आगया तो u square minus gl ठीक है option अपना third जो है वो answer होगा ओके देखें next question एक कार sorry 30 meter per second से 500 meter तीर जाएगे पत पर गोम रहे है अपनी चाल को इस दर से बढ़ा रही है तो definitely turn हो गया ठीक है तो इसका cool turn तो circular path पर तो cool turn आपस किसके बराबर आएगा दोनों turn होंगे इसमें टेजेंटियल मतलब इस पर से रखिए और अभी केंद्रिय तो देखो root at square plus ar square इसको आप solve कर लेंगे ठीक है तो देख लें इसका answer कितना आता जो भी आएगा देख लेंसाइट third होगा इसका answer ठीक है तो calculation आप कर लेंगे नेक्स देखिए एक कर वर्थ ये पत पर गती सीले इसका कौन ये वेग रेखे वेग कौन ये तोन ये सारे दे रखे हैं तो देखो अगर अपने पास यो गती सीले इस पत पर ये इसकी गुर्णन की एक्स है तो देखो ओमेगा इधर होता है एलफा इधर होता है ये वेग इस तल में होगा वी ये इधर रेडियल रेडियस आगए इसकी ये आर तो यहाँ पर वी और ओमेगा परपेंडिकुलर होंगे वी और एलफा परपेंडिकुलर होंगे ठीक है ओमेगा और आर परपेंडिकु radial यह होगी तो यहाँ पर देखो कौन साइस में सही है वो अपने को बताना है तो विकल्प सही नहीं है omega और ac ac जो centipetal acceleration है वो इसी पत पर यह लगेगा तो centipetal acceleration और omega perpendicular यह सही है ठीक है तो यह अपना सही है omega perpendicular alpha यह नहीं होगा omega और alpha axial vector है x के अनुदीस होंगे omega और v perpendicular होंगे यह सही है वी और ac यह भी perpendicular होंगे एक नियेद चाल से चलता है तो तो इसका मतलब यह इसमें सही नहीं होगा ठीक है तो अपना answer जो आएगा इसमें option number two क्योंकि incorrect पुछा था इस not correct ओके नेक्स क्यूशन देखिए कि सवरा बड़ा है एल लंबाई के एक नली एहम दिर्वयमान के एक smpd दर्वे से पूर्ण रूप से बरिये दोनों शीरों को बंद करके नली को एक 36 x के परती ओमेगा कॉन यह वेक से 36 तल में गुआए जाता है उर्द्व एक्स के परती तो देखो इसमें मान लो यह अपनी ट्यूब है टोटल लंबाई इसकी एल है ठीक है ओमेगा से गुम रही है इसका एक अलपांस लेते हैं यह अलपांस यहां से x दूरी पर है इस अलपांस की लंबाई dx तो पूरी ट्यूब के अंधर जो है तो अब by L into dx अब इस छोटे से पार्ट पर जो force लगेगा उसकी value अपन देख लेते हैं ठीक है तो जो force लगेगा वो आ जाएगा dm omega square और into x क्योंकि ये छोटा सा पार्ट इस पार्ट में गुमेगा इसकी radius आएगी किसके बराबर x के equal तो यहाँ पर dm की value put कर दें तो dm की value m by L omega square आ गया यह x है और dx यह df आ गया अब यह अपने को यहाँ पर f calculate करना है तो definitely integrate करना पड़ेगा और integrate करेंगे तो x का ही होगा बाकि सब constant एटो m omega square by L और integration हो गया x का ठीक है और limit कहां से कहां तक 0 से लेकर L तक क्योंकि यह element road के या इस tube के अंदर यह जो element है वो इस किनारे से लेकर इस किनारे तक लेंगे तो x की value 0 से कहां तक चली जाएगी L तक और सब को पता है x का integration x square by 2 limit रखोगे तो L square by 2 1 L से L cancel और यह आ जाएगा कितना m omega square L by 2 ठीक है तो m omega square L by 2 तो इसका answer होगा first option next देखिए एक पर यह को इसके परिताई एक समान कौन ही तुर्ण पर रखा गया है प्रारम भी कौन ही वेक सुनने पथा में एक सेकिंड में थीटा 1 अगले एक सेकिंड में तो यह देखो वैसे भी आप mechanics में ध्यान रखो ठीक है रेखिए गति की बोल सकते हो महलब linear motion यहां पर angular आ गया हर equal t time में मालो a से b तक रेखिए की बात करें time t लगा distance s1 कवर की अगले t second में s2 अगले t second के अंदर s3 अब वो t चाहे यह बोले 1 second अगला 1 second अगला 1 second 5 second अगले 5 second अगले 5 second तो इनका ratio हमेशा जो आता है वो और भी हो सकते हैं आगे 1, 3, 5 के equal होगा ठीक है क्योंकि t यह s1 फिट्रोटल 2 t में कितनी distance करेंगे उसमें सी यह घटा होई आएगा तब जाकर अपने पास ratio ही आएगा तो हर equal अगले time के अंदर जो ratio आता है तो यह एक और 3 का आएगा ठीक है तो theta 1 लेकिन यह आपर पूसा क्या है अपने को theta 2 upon 1 तो definitely यह आजाएगा 3 by 1 के ठीक है तो हर equal interval of time में जो ratio होता है distance का यह कौन का वो 1, 3, 5 आता है हमेशा नहीं जान रखना next देखिए एक पर यह को इसके परित प्रस पर सहयोजित होकर गती करते हैं तो देखो यह सहयोजित होना यह एक तरह से हो गया चाहिए समान दरिया मान के हैं चाहिए लग लग के हैं ठीक है यह भी गती कर रहा है और टक्कर के बाद में दोनों एक साथ समान वेक से चल गई तो यह परत्यास टक्कर कहलाईगी ठीक है और इसके अंदर maximum energy loss पूर्ट परत्यास टक्कर का example है यह perfect in elastic collision और maximum energy का loss होता है तो energy का loss होगा लेकिन चुकि इस पर जब टक्राता है कोई force नहीं लग रहा तो यहाँ पर linear momentum क्या रहेगा conserve तो linear momentum दोनों में conserve रहता है तो यहाँ पर देख लो टक्कर के दोनों निकाय के लिए चुकि यह perfect in elastic है यह परत्यास्त है तो यहां तरिक दोनों संद्रक्षित नहीं रहेगे रेकिन यहां तरिक उर्जा नहीं रहेगी तो answer यह रहेगा ठीक है तो इसमें maximum energy का loss होता है परफेक्ट in elastic collision में आँ मेड़ा next question देखिए पांच मिटर की उचाई से एक रबड की गेंद को एक ग्रय की सतय पर गिराया जाता है गुरुत्य तरण के बारें पता नहीं उचलने के पश्यात तीन पॉइंट दो से उपर जाती है ठीक है तो यहाँ पर देखो मान लो यह सतय है H1 उचाई से गिराया ठीक जब गिर रही है तब इसका वेग V1 टकराने के बाद में ठीक उपर जा रही है तो वेग V2 और उसके बाद मान लो यह H2 उचाई तक गई तो यहाँ पर आपन जानते restitution constant जो है E वो होता है velocity of separation दूर जा रही है V2 से पास आ रही है V1 से ठीक है तो दूर जाने का वेग बटे पास आने का वेग और पहले H1 उचाई से फिर H2 से इस तरह से अगर जाती है तो हमेशा ध्यान रखो H2 की value जाएगी वो आएगी E square H1 ठीक है तो E की value जो आएगी वो आपर लिख सकते है root H2 upon H1 बराबर V2 upon V1 अब यहाँ पर देखो H2 जाए गई कितनी उचाई तक 3.2, I कितने से थी 5 और यह बराबर हो गया V2 बटे V1 ठीक है तो यह 50 32 बटे 50 16 बटे 25 तो यह आएगा 4 बटे 5 16 बटे 5 लेकिन fractional energy में change पूछा है तो fractional change तो 1 minus V2 upon V1 equal to 1 minus 4 upon 5 equal to 1 upon 5 तो change upon initial को बोलते है fractional तो 1 में से गटा दिया तो अब इसको solve करो कि दिखाएगा V1 minus V2 upon V1 और 1 upon 5 energy में loss वा इसलिए negative आना चाहिए यह ठीक है तो वैसे दो final minus initial होता है तो यहाँ पर यह आ जाएगा del V upon V1 equal to 1 by 5 इसको del V लिग लिए अपर ने तो fractional change जो है वो 1 upon 5 के equal आएगा ओके next देखिए एक pump को motor द्वारा एक नली से किसी दर पर जल परवाय किया जाता है तो समान नली में समान समय एन जल प्राप्त करने के लिए सकती देखो इसमें शिम्पल सा ध्यान है तीन चीजें होती है velocity कितनी करने पड़ेगी अपने को यह कह रहा है कि परती सेकिंड जो दर्वाय मान है dm by dt बाद में इसको dash मान ले तो पहले का एन गुना चाहिए यह चाहिए अपने को according to question तो power के बारे में पूछ रहा है तो आप ध्यान रख लो कि अगर एन गुना एन टाइमस अपने को मास चाहिए जो लिक्विड वो चाहिए तो velocity जो आएगी उसको एन गुना करना पड़ेगा पहले वी थी तो बाद में गुना करना पड़ेगा force force जो है वो अपन जानते क्या होता है m into sorry sorry v constant है तो v into dm by dt a बराबर dp upon dt p बराबर mv v constant dm by dt तो यहाँ पर अब देखो बल जो करना पड़ेगा जब value n जो v है वो n times हो गया dm by dt तो बल जो है वो पहले जो बल लग रहा था उसका n square times करना पड़ेगा क्योंकि यह भी n गुना हो गया यह भी n गुना फिर अपन जानते है कि सक्ती p जो है वो होती है f v बल हुआ n square वे गुआ n square और यह n गुना तो कहने का मतलब पावर जो आएगा वो पहले का n cube गुणा आ जाएगा तो simple सा ज्यान रख लो अगर n गुणा दर्वे मान चाहिए तो simple सा है वेग n गुणा करना पड़ेगा पहलेगा बल n square गुणा करना पड़ेगा और पावर n cube गुणा करना पड़ेगा ठीक है क्योंकि dm upon dt अपने को n गुणा चाहिए तो यहाँ पर देखो u और x में गराब पुछा है f और x में गराब दे रख का है और यह state line है और इधर inclination है तो यहाँ पर इसका मतलब यह जो force है अपने पास इस force की value जो है वो अपने पास कितनी है f equal to minus kx तो f equal to अपन जानते है minus du by dx इसको जब solve करेंगे तो u calculate करेंगे तो integration ठीक है f dx f की value minus kx put कर दो into dx minus minus plus x का x square by 2 तो कहने का मतलब है यह half kx square आएगा मतलब u proportional to x square और एक variable दूसरे की अधिक्तम दो घात पर depend करता है तो graph हमेश्या पैराबोलिक होगा और पैराबोलिक इसमें एक ही दिख रहा है option 4 तो इसका आमस पर कुन सा होगा option 4 क्योंकि u proportional to x square ओके बटा नेक्स देखिए दो मिटर लंबाई की एक समान जंजीरे एक मेज पर इस पर कार रखी गई है कि 7 cm लंबाई मेज के किनारे से लटकी है देखो इसमें एक simple सा में फोर्मला पर आज़ेता हूँ आपको ध्यान रख रहो हमेश्या यह table के उपर कोई chain रखी है तोटल लंबाई chain की L है और यह इसका L बटे N बाग नीचे लटक रहा है मुझा एक बटे N वाग बाग बोल सकते हो या खुल लंबाई L बटे N नीचे लटक रही है तो इसको उपर खीचने के लिए जो कारिय करना पड़ता है उसकी value आती है M G L upon 2N square M G L upon 2N square इतना कारिय करना पड़ता है ठीक है तो लंबाई दे रखी है दो मिटर लंबाई की है तो N का मान निकाल लें देखो कितना भाग नीचे लटक रहा है साथ सेंटीमिटर टोटल लंबाई कितनी 200 सेंटीमिटर 2 मिटर है या इसको मिटर में बदल लो बटे N तो N का मान आ गया 200 बटे 60 मतलब 10 बटे 3 तो N का मान यहां लिख देंगे बाकी सारी चीज़े अपने को दे रखी है ठीक है तो दर्या मान अपने को दे रखा है यहां पर 4 G का मान 10 मान लो लंबा एक टोटल 2 मिटर और 2 और यह 100 बटे 9 इसको अपन सौल कर लेंगे ठीक है तो जो भी आंसर आएगा तो देख लो इसमेंदा यह 3.6 आंसर आएगा तो इसका आंसर होगे अपना 3.6 जूल ठीक है अगला देखी बिटा ऐम दिर्वमान का एक पिंड विरामा वस्ता से किर्या शिल्नीयत पल से कुल दूरी चलता है इसकी गतीज उर्जा तो कारिय उर्जापर में है कारिय उर्जापर में किया गया कारिय economics उर्जाव में वर्दि एक बेटे M V स्कौ़ॉर ठीक है बल दोरा प्राप्ट गतीज उर्जा तो गतीज उर्जा प्राप्ट की प्रारंबिक जीरो मान ले तो यह डेल्टा के हो गई और यह अपन जानते हैं क्या होता है बल इंटू इस्थापन डेल्टा के तो गतीज उर्जा दर्यव मान पर डिपेंड नहीं कर रही इसका मतलब जो है वो आपसन इसका वन होगा ठीक है मान लो आइस दूरी चला तो एफ एस इक्वल टू डेल्टा की बिल्गुल सिंपल क्यूशन है नेक्स देखिए यू में और आर में अब देखो बल्ग के बारे हैं पूश रहा है पहले भी कुछ बताया था इसके बारे में माइनस डी यू अपॉन डी एक्स माइनस इसको बोल सकते हैं स्लोप ओफ यू एक्स कर्व स्लोप अगर पॉजिटिव है तो एक नेगेटिव नेगेटिव का मतलब आकर्शन होता है तो यहां पर देखो यहां से लेकर यहां तक किसी भी पॉइंट पर स्लोप बनाओगे इधर मनेगा तो लाइन पीछे की तरफ जुकी हुई होगी इधर लाइन जब इधर जुकी ह भी होगी तो इसका मतलब यहां से ए से सी तक जो स्लोप है वो नेगेटिव हो गया स्लोप नेगेटिव हो गया तो फोर्स की वैल्यू कैसी हो गई पॉजिटिव पॉजिटिव का मतलब रिपल्सिव फोर्स पर्तिकर्शन बल लगेगा शी के ऊपर देखो इस पर देखा ज तो slope होगा, वो horizontal, horizontal line आई, horizontal line का slope होता जीरो, तो c के उफर जो particular c से पहले, ज़स्ट थोड़ा सा पहले की बात करने है, ठीक है, particular c के उपर जो बल है, उसका मान जीरो आएगा येगा, क्योंकि slope. तो C point पर बलकामान 0 ठीक है उसके बाद में C से इधर चलते हैं पर यहां देख लो तो slope जो आ रहा है वो इधर आ रहा है मालब line इधर जो की हुई है slope positive slope positive तो बलकामान क्या हो गया negative और कहने का मतलब कहां से कहां तक C से D बोल दो या E बोल दो तो C to D यह आ जाएगा तो C to D negative बलका मतलब यह हो गया आकरशन ठीक है attractive और यह repulsive ठीक है अब जो भी option है B तथा D बिंदू सामे वस्ता में हैं नहीं है सामे वस्ता हैं या तो C पर होगा या E पर सामे वस्ता का मतलब total 4-0 तो 4-0 यह तो C पर आ रहा है या E पर आ रहा है ठीक है point C इस्ता ही सामे वस्ता होगी बिल्कुल होगी क्योंकि अगर यहां से इसको थोड़ा से इधर डिस्प्लेश करें इधर इस्ता ही सामे वस्ता कौन सी होती है कि थोड़ा डिस्प्लेश करने पर वापस अपनी प्रारमभी का वस्ता में आए तो C point पर आ रहा है यह सही है ठीक है बिन्दो C तथा B के मद्दय आकर्षण C और B के बीच में आकर्षण नहीं है यह यह असे C तक totally क्या लग लग रहा है पर्ति कर्षण त यही गलत हो गया यह गलत यह गलत डी ओर देख लिए डेख लेग हैं बिन्दो C तथा A के मद्द पर्तिकर्षण C और A के बीच में पर्तिकर्षण यह लिखवाई दिया हमने यह सही है तो B और D इसमें सही है और BD कौन से में आ रहा है तीसरे में तो अपना आंसर जो है इसका तीसरा होगा ठीक है नेक्स देखिए यह सिंपल सा ही है 10 मीटर गहरा इसे इसका फॉर्मला अपन देख लेते हैं क्या आएगा तो पावर के बारे हम पूछा है एच उचाही तक लेके गए तो पावर अपन जानते हैं पार जो है वर्क पर यूनिट टाइम टी मान लो टी इक्वल टू एच उचा दे रखा है आएतन दे रखा है परती सेकंड का दस की गात माइनस एक क्यूब आएतन परती सेकंड तो आएतन तो दर्व मान बराबर होता है गनत्व गुना आएतन और जी एच बटे टी तो वी बटे टी का मान अपने को दे रखा है पानी का गनत्व दस की गात तीन होता ह गांध है तिएक तो इसको 6 कर लो तो इसका झाई जो है वैक्र आपन देखें तो रों काणं दस की गात तीन की गात वारे ट जो था है यहांपर देख लिजए नाइन पोइंट एक किलोवाट यह इसका अंसर है कि चित्रा अंसार इस्प्रिंग नियतां के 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 स्प्रिंग से दड़ बिंदू ओ से एम दिर्यमान के समानसर सामने अवस्ता में तो इस्प्रिंग में संची तूर्जा देखो इस्प्रिंग में संची तूर्जा होती है हाफ के x square spring जो है वो कितना खिची मान लो इस छड़के कारण छड़का जो मास है वो बीच में काम करेगा weight ठीक है उसके कारण यह spring यहां गई इतना खिच गई मान लो कितना x तो spring पर इधर बल लगेगा kx ठीक है अब यहां पर छड़का weight जो है वो बीच में काम करेगा mg तो अपन इस point के according कितना खिची वो देख लेते हैं तो अपन इस point के according इसका और इस बलका क्या करते हैं आगोन ले लेते हैं तो आगोन tau equal to होता है force into perpendicular distance तो force की x लग रहा है इस point के about ले रहे है तो distance L आ गई इस का ले रहे है force mg लग रहा है distance कितनी L by 2 तो mg का तो torque हो गया o के about इस point के about यह और kx का हो जाएगा kx into L यह तो यहां से कितनी spring खिची वो देख लेते हैं तो L से L cancel हो गया तो x की value आ गई mg upon 2k तो x की value put करें तो half k और x square हो रहा है तो m square g square upon 2k square ठीक है तो एक k से k cancel हो जाएगा तो यह आएगा m square g square upon 4k अब सना गया इसका first ओके next देखिए दो v में से 10 f यह दे रखा है ठीक है यहां से यह तक का कार यह निकालना है तो कार यह बराबर देकर 3d अगर इसमें दे रखा है तो यह अपने point कहां से कहां तक 23 से लेकर 30 तक और f dot अब यहां पर dr use करेंगे तो 2 से 3 3 से 0 f का मान आपको दे रखा है 3x square i cap plus 4j cap अब dr को अपन क्या लिखेंगे dx i cap plus dy j cap conservative अब यहां पर देखो integration 2 से 3 3 0 i से i cap को किया तो 3x square dx plus इसको इससे किया तो 4 dy only ठीक है अब इसको integrate कर देते तो x square का x cube by 3 3 से 3 cancel तो x cube और dy का y तो 4y और यह limit अपने को put करनी है 2 3 3 0 तक तो पहले x की जिगा 3 put किया तो 27 y की जिगा 0 तो 0 minus अब lower limit put करेंगे तो यह 8 x की जिगा 2 put किया y की जिगा प्लस बारा तो बारा राट बीस 27 में से 20 कम हो गए तो यह बच गया अपना 7 जूल ठीक है तो 7 जूल प्लस का जो भी answer इसका third ओके अपने नेक्स देखिए एक संड़क सी निकायक की स्थिझ जूट जाए इतनी है तब साम में इस्थिथी का मतलब बता आया था साम में इस्थिथी वह होती है जब बल का मान कितना होता है जीरो तो बल को जीरो करेंगे बल होता है कितना minus d u upon d x इसको जीरो करना है तो इसका ओकलन मैं सीधा ही लिख रहा हूं माइनस ठीक है तो यहां पर जाब करोगे तो x square का हो गया कितना माइनस x square 2x तो माइनस 2x प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और 3x का हो गया 3 equal to zero solve करेंगे तो x की value 1.5 meter ठीक है तो बिल्कुल simple की सुने दो कोई यादा इसमें दिमाग नहीं लगा न अपने को है एक स्थिरकार sorry m1 m2 दर्यमान के दो करों को विस्पोर्ट होते हैं तो देखो जो विस्पोर्ट होगा तो external कोई भी force नहीं लगता force जब नहीं लगेगा तो उनका linear momentum रहेगा ठीक है तो linear momentum जैसी यह particle था दो पार्ट में तूट गया एक इधर गया एक इधर गया तो इसका linear momentum P1 इसका P2 तो P1 equal to P2 ठीक है इनका magnitude सेम हो तो यहाँ पर linear momentum concerned है तो गतीज उर्जाओं का अनुपाद पूछ रहा है गतीज उर्जाओं आपन जानते हैं यह भी लिख सकते हैं P2 upon 2m पी की value constant है तो इसका मतलब E जो आएगा वो inversely proportional to mass क्योंकि with spot होने पर P हमेशा क्या रहेगा तो इसका मतलब E1 बटे E2 जो आएगा वो किसके equal आजाएगा M2 बटे M1 के क्योंकि यह इसके वित्कुर्मानुपाथी आ रहा है ओके नेस्ट किसान के स्थिरकंड से टकराता है ठीक है और दोनों आपस में चिपक जाते हैं तो मान लोग कितनी चाल से चले U से रहे के समय परफेक्ट इनिलास्टिक कोलिजन है रहे के समय एक संदक्षन तो MV और ब्रावर 3MU तो U का मान आगया कितना वी बटे 3K यह बिलकुल इजी क्यूशन है यह भी किवल आपको लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाना है ओके तो वी बाई 3 मतलब आंसर यह आगया हाँ तीन समरूप गेंदे A, B तता C को एक टेबूल पर सरल रेखा के अनुजीश रखा है B तता C प्रारम में विराम में हैं गेंद A 10 मिटर पर सेकंड से B पर सीधे संगट करती है सबी संगट परत्यास्ट माने जाते हैं परफेक्ट इलास्टिक कुन सा होता है कि अगर जो है समान दर्म मान के अगर बोल हैं यह M, यह M, यह V-Wake से सल रही परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन है तो टक्कर के बाद यह तो रुख जाएगी और यह चलने लग जाएगी energy का maximum transfer होता है रेखो in elastic में maximum loss होता है और elastic perfect है तो maximum transfer होता है maximum transfer हो गया same mask के है तो पूरी की पूरी energy इसको देगा मतलब जो wave इसका था वो इसको मिल गया तो यहाँ पर यह 10 से चली यह तो रुख जाएगी टक्कर के बाद टक्कर के बाद A तो रुख गई B चलने लग गई 10 meter per second से अब B टक्राएगी C से तो B तो रुख जाएगी और C चलने लग जाएगी कितने से 10 meter per second से तो perfect elastic है तो टक्कर के बाद पहले वाली रुखती जाएगी last वाली उसी wave से गती करने लग जाएगी तो 10 meter per second इसका वेग आ जाएगा velocity of C पूछी थी C का वेग क्या होगा ओके यह बहुत्सा क्यूशन है simple यह वैसे last question एप प्रत्यास अंगट में केवल समवेग संद्रक्षित रहता है अभी भी बताएग था वैसे समवेग तो रहे गई वो energy का maximum loss रहता है गती जूट जास नहीं रहेगी नहीं समवेग यह भी नहीं होगा समवेग वो गती जास दोनों नहीं cable और cable क्या रहता है समवेग क्योंकि प्रत्यास तक कर जो है जिसको अपन perfect इन elastic बोलते हैं उसमें energy का maximum loss होता है ओके बटा तो यह अपना paper complete है आप एक बार इसको दुबारा देखिए हो सकता है कुछ एक दो questions इसमें calculation थोड़ी बड़ी होगी अजरवाई सब simple questions थे इसी level की paper आजकल आते हैं ओके thank you बटा JCLC best of luck